राम राम, मैं देवांशु। बटेश्वर की जो मंदिर यात्रा की जो श्रृंखला है, ये उसका दूसरा वीडियो है और इसमें मैं आपको ये बताने का प्रयास करूंगा कि जिस मंदिर का पुनर्निर्माण किया जा रहा है उसका एक स्ट्रक्चर हमारे पास है। जैसा कि मुझे जानकारी मिली कि ये जो मंदिर जिसका पुनर्निर्माण हो रहा है वह सुधा मूर्ति फाउंडेशन की तरफ से किया जा रहा है, उन्होंने इसमें रुचि ली है। आप मेरी इस भाव यात्रा पर बने रहें ताकि मैं इस मंदिर के पुनर्निर्माण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें साझा कर सकूं। ये देखिए, ये एक समान मंदिर है जो मैंने आपको पिछली भाव यात्रा पर दिखाने का प्रयास किया था बटेश्वर का। इसका अधिष्ठान भी वैसा ही है जैसा कि उस मंदिर का था जो आपको मैंने दिखलाया है इससे पिछले वीडियो में। लेकिन इसके ऊपर जो मंदिर जो रिसरेक्ट किया जा रहा है, जिसकी पुनर्रचना हम देख रहे हैं, वो पूरी तरह से खंडित या भग्न नहीं है। उसका एक स्ट्रक्चर हमारे पास है। उस स्ट्रक्चर को हम शास्त्रीय अध्ययन और गुर्जर प्रतिहार वंश की जो निर्माण कला है, जो शैली है, जिस तरह से वह ऊपर की ओर बढ़ती है, उसको हम ध्यान में रखते हुए और पुरातत्वविदों की सहायता से उनके निरीक्षण में, उनकी देखरेख में इसका निर्माण संभव है। यद्यपि यह भी बहुत कठिन कार्य है, लेकिन एक संरचना इसे दिया जा सकता है, दिया जा रहा है। यह पुनर्निर्माण हो रहा है, अगले कुछ महीनों में संभवतः यह पूर्ण हो जाएगा या हो सकता है एक वर्ष लग जाए और। लेकिन आप समझ सकते हैं कि इसका पुनर्निर्माण उतना जटिल क्यों नहीं है, क्योंकि ये जो ऊपर का हिस्सा वेदीबंध, जो जिसे हम अधिष्ठान ये कहते हैं, अधिष्ठान के ऊपर जहाँ मंदिर का जो निचला हिस्सा देख रहे हैं, जो आधार खड़ा हो रहा है, उसे हम वेदीबंध कहते हैं। उसके ऊपर जो है पुनः यह धीरे धीरे जाकर के शिखर की ओर बढ़ता है और कलश और आमलक के साथ पूर्ण होता है। लेकिन चूंकि एक स्ट्रक्चर वहाँ पर है, इसलिए उसको ऊपर उठाया जा रहा है और वो संरचना जो है अपनी पूर्णता को पा सकती है। लेकिन ऐसा सभी मंदिरों के साथ नहीं हो सकता, क्योंकि जिसका कोई बेस नहीं है, जिसका कोई स्वरूप नहीं रहा, उसे हम कौन सा रूप दें। या ये संभव है कि इस मंदिर का जब निर्माण हो जाए तो फिर इसी तरह के जो दूसरे मंदिर हैं यहाँ पर, उसे सिमिलर रूप दिया जा सकता है, ऐसी ही संरचना उसे प्रदान की जा सकती है। लेकिन जब कोई संरचना नहीं हो तब उसे कैसे हम रिसरेक्ट करें, कैसे खड़ा करें, यह एक कठिन, बहुत ही कठिन कार्य है। लेकिन जो कुछ भी हो रहा है बटेश्वर में वह प्रशंसनीय है, चाहे किसी के द्वारा हो। अगर सुधा मूर्ति फाउंडेशन के द्वारा ही हो रहा है तो उसकी भी हमें सराहना करनी चाहिए कि लोग हैं, ऐसे लोग हैं जो इसमें रुचि ले रहे हैं और भारत की जो धरोहर है उसे एक रूप देने का, एक महत्तर जो रूप है उसका, उसे देने का कार्य कर रहे हैं, एक महान कार्य कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि बटेश्वर में आप जगह जगह पर आ, कहते हैं जैसे कि पुनर्रचना या पुनर्निर्माण का प्रोसेस देखते हैं, जैसे मेरे सामने भी आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ लगाए गए हैं। लेकिन सबसे मुश्किल जो बात है, सबसे कठिन जो कार्य है वो ये कि यहाँ पर लाखों लाख टन का मलबा पड़ा है पत्थरों का। उन सबको जोड़ना, इकट्ठा करना और मंदिर के रूप में उसे एक रूप खड़ा कर देना एक बहुत बहुत ही जटिल कार्य है। किस मंदिर का कौन सा हिस्सा कहाँ गिरा हुआ है हम कुछ नहीं जानते, लेकिन हम इस कार्य को कर रहे हैं या उसके लिए संकल्प हमने लिया है तो यही बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि ये एक बहुत ही कठिन कार्य है, बहुत ही जटिल है। लेकिन जिन मंदिरों को यहाँ रूप दिया गया उन सभी मंदिरों को देख करके हम थोड़ी बहुत सांत्वना को प्राप्त करते हैं। हम सोचते हैं कि 1300 वर्ष पहले इसका वैभव कैसा रहा होगा। मैं यह मानता हूँ कि आने वाले वर्षों में, कुछ एक वर्षों में संभवतः इस कार्य को पूर्ण करना संभव होगा। तब बटेश्वर जो है इस तरह का भग्नावशेष नहीं दिखेगा, वह एक मंदिर परिसर के रूप में हमारे सामने होगा और हम चमत्कृत होंगे उसे देख करके कि वह मूल रूप में संभवतः ऐसा ही रहा होगा, ऐसा दिखता होगा। मेरी इस भाव यात्रा में मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसे प्रचारित करें, इसे लोगों तक पहुंचाएं, इसे दिखाएं, बताएं कि बटेश्वर कोई साधारण क्षेत्र नहीं है। हर भारतवासी को यहाँ आना चाहिए और देखना चाहिए कि गुर्जर प्रतिहार वंश के सम्राटों ने कैसी अद्भुत अद्भुत कृति का निर्माण किया था, कैसे विराट मंदिर क्षेत्र को रचा था और उनके द्वारा रचे गए ऐसे मंदिरों की संख्या हज़ारों हुआ करती थी प्राचीन भारत में। बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस भाव यात्रा को समाप्त करता हूँ। लेकिन मंदिरों से संबंधित जो ये मेरी यात्रा है वह चलती रहेगी ताकि मैं आपको भारत की इन धरोहरों से परिचित कर करा सकूं, इनकी जटिलताएं और इनकी जो विशेषताएं हैं उनसे उनके बारे में भी बता सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम।